Hello friends, this is your host and dost Aarti Gupta and today we are doing movie review for Family of Thakurganch Movie के start में ही पैसो की कमी के करण father की heart attack से डेथ जाने से family की सारी जिम्मेदारी नुनु के कंदो पे आ जाती है जो की बहुती कम उम्र का बेपरवा नटकट सा लड़का है जिसे जीवन के बारे में सिर्फ इतना समझाता है की जीवन को जीने के लिए आपको आपके पास बहुत सारा पैसा और पावर का होना जरूरी है तो नुनु बहुती जल्दी नुनु से ठाकुरगंच के भायाजी बन जाते हैं भायाजी और उनकी वाइफ शर्बती देवी जिसे निभाया है माही गिलने के दोनों मिलकर extortion का business करते हैं वहीं दूसरा भाई मुनु अपनी पूरी मांदारी और आदर्शो के साथ एक successful coaching center चलाता रहता है With a big twist in a movie, movie takes off And this family starts getting affected with the violence around the city And movie ends with a very predictable message of masala movies of Bollywood की शांती और विवस्ता को बनाये रखने के लिए एक आम आदमी को कानून अपने हाथ में लेना ही पड़ता है क्योंकि पुलिस और कानून के हाथ इतने जकड़े हों है कि वो तो आपकी help करी नहीं सकती है And police is always lit for the incident Movie की story बहुत ही average है जिसे लिखा है दिलीप शुकलाने और movie का screenplay और plot तो बहुत ही डीला है पोटेंशन को इस movie में use नहीं किया गया है Jimmy Shergill ने फिर से अपना character बहुत ही दमदार तरीके से निभाया है जिसमें आपको Tanu Weds Manu के राजावस्तिकी थोड़ी सी जलक देखने को मिलेगी Mahigill ने भी अपने किरदार में पूरी जान डाल दिया और वहीं शौरप सुकला और शुप्रिया पिलगाओंकर ने अपने character को बहुत ही अच्छे धंग से pull-off किया है बाकी नंदीश संदू के पास इस movie में करने के लिए जादा कुछ था ही नहीं except playing a sanskari sun तो इस movie को मैं देती हूँ 2.5 stars Thank you for watching us Please like, comment and subscribe our channel